तो आज सुबह माँ और बाबा अपने अपने काम पे करीब सात बजे निकले और मैं अपने कमरे पे लेटा पड़ा था, ए सी सत्रह पे फुल स्पीड फैन के नीचे बिना किसी टेंशन के। हाँ, छोटे मोटे चिंता मुझे भी रहते हैं। उम्र इक्कीस साल हो गई है, अगले सात आठ महीने में इंजीनियर भी बन जाऊंगा, तो कॉलेज में इस दफ़ा मेरा प्लेसमेंट कहाँ होगा। Filmmaking का भी शौक है, अगली वीडियो पे भी काम करना है और इन सब के बीच में शायद बहुत कुछ मिस कर रहा हूँ, पर ये ख्याल उतने बड़े नहीं है जो रात को चैन की नींद उड़ा दे। सुबह के दस बजे गर्मी के कारण मैं अपनी आंखें खोलता हूं तो पता चलता है कि बिजली चली गई है। पिछले कुछ दिनों से ना मुंबई की यही हालत है हमारी सोसाइटी में। कल रात सोसाइटी के गार्ड भैया ने बोला था कि मेंटेनेंस के कारण आज ग्यारह बजे से पानी तक नहीं रहेगा। माँ बाबा के काम पे जाने के बाद मैं हर दिन ना घर में खुद से ही रहता हूँ, पर आज पहली बार मुझे ऐसा लगा कि मैं अकेला हूँ। वो हर दफ़ा ये टीवी, लैपटॉप, फ़ोन जो रहते थे मेरे साथ। पानी ना रहने के कारण मुंह धोने में तकलीफ तो हुई, इरिटेशन भी आ रहा था कि यार ये बी एम सी वाले थोड़ा सेंसिबली काम नहीं कर सकते क्या। और ये चिड़चिड़ करते वक्त दरवाजे पे किसी ने हाथ थपथपाया। पोस्ट ऑफिस से बाबा के नाम पे लेटर था, जो काका देने आए थे वो भी पसीने में भीगे हुए थे। तो उनको शुक्रिया बोल के जब मैं वापस ब्रश करने लगा ना, पता नहीं क्यों पर जो अनईजीनेस मुझे मुंह धोने के समय महसूस हो रहा था वो ज़रा सा मिट गया था।
People fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a
इस बार घर में मदद करने वाली दीदी आई थी। अक्सर वो शाम के वक्त आती है, पर उन्होंने बोला कि आज पानी चला जाएगा तो मैं थोड़ी जल्दी आ गई। हाथ में फ़ोन और आंखों के सामने लैपटॉप ना होने के कारण आज मैंने उनसे थोड़ी बातें ही करी और उसी बीच पता चला कि वो कैसे अपना सारा काम मैनेज करती है। उनसे बात करते वक्त जो गर्मी मुझे सुबह चुभ रही थी ना, वो शायद अब उतनी नहीं लगी। आज सुबह इन सब के बीच मुझे कुछ महसूस हुआ। मैं आज तक कभी भूखे पेट सोने नहीं गया हूँ। बचपन से लेके अब तक पहनने के लिए अच्छे कपड़े मिले, बरसात के वक्त सर के ऊपर छत और कड़ी धूप के वक्त ए सी भी मिला है। मैं चल सकता हूँ, सुन सकता हूँ, बोल सकता हूँ और मुझे अपनी मजबूरियों के पीछे नहीं बल्कि अपने सपनों के पीछे भागने की सुख भी प्राप्त है। I am grateful, grateful for everything. जीने के लिए जो बेसिक चीज़ें चाहिए वो है मेरे पास, उसके ऊपर जो कुछ भी मुझे मिलता है, एवरीथिंग is a privilege.
आज के power cut ने मुझे वापस रियलाइज़ कराया कि हम सब कितने प्रिविलेज्ड हैं। देखो, प्रॉब्लम सबकी लाइफ में है और जिनकी ज़िंदगी में नहीं है ना, वो खुद क्रिएट करते हैं। जैसे मेरी आज की एक खिचखिच। तो अगली बार कभी लगे कि यार ये क्या power cut है, खाने में नमक कम क्यों है, या ज़िंदगी की ऐसी तमाम शिकायतें, उस पल के लिए just zoom out once and एक बार अपने ब्लेसिंग्स काउंट करो। Be grateful for the air you breathe, for the family you have and for the shelter above you. सबको ये सब नसीब नहीं होता। तुम्हारे पास है, खुश रहो, शिकायतें मत करो।
तो इंटरनेट पे इस फेक इन्फ्लुएंसर्स के दुनिया के बीच में ये मेरी बस एक छोटी सी कोशिश थी जिसके through I wanted to make all of you realize कि तुम्हारे पास जो भी चीज़ें हैं that is more than enough. दुनिया में बहुत सारे लोगों को ज़िंदगी की ये तमाम छोटी छोटी चीज़ें भी ना प्राप्त नहीं होती, तो just be grateful for that. अगर हो सके मेरे इस मैसेज को और लोगों तक पहुंचाने के लिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, अपने स्टोरी में लगाना। अगर नहीं हो सके then just comment about one particular thing which you are grateful for today, ताकि ये वीडियो और लोगों तक पहुंच पाए and we can just keep spreading this message of being grateful for everything which you have. Thank you.